जिस तरह से लोग विक्सित भारत रतों का स्वागत कर रहे हैं, जिस तरह से रत के साथ चल रहे हैं, जो हमारे सरकार के काम करने वाले मेरे कर्मियोगी साथी हैं, कर्मिचारी भाई बैना हैं, उनको भी भगवान की तरह लोग स्वागत कर रहे हैं, जिस तरह युवा और समाज के हर वर्क के लोग विक्सित भारत यात्रा से जुड़ रहे हैं जहां जहां के वीडियो मैंने देखे हैं वो इतने प्रभावित करने वाले हैं इतने प्रेरित करने वाले हैं और मैं देख रहा हूँ सब लोग अपने गाउं की कहानी सोचल मीडिया पर अपलोड कर रहे हैं और मैं चाहूंगा कि नमो एप पर आप जरूर अपलोड करिये क्योंकि मैं नमो एप पर ये सारी गतिविदी को डेली देखता हूँ जब भी आत्रा में होता हूँ तो लगातार उसको देखते रहता हूँ किस गाउं में किस राज्य में कहां कैसा हुआ कैसे कर रहे हैं और युवा तो विक्सित भारत के एक प्रगार से एमबेसेडर बन चुके हैं उनका जबर्दत उत्साह है युवा लगातार इस पर वीडियो अप्लोड कर रहे हैं अपने काम का प्रसार कर रहे हैं और मैंने तो देखा कुछ गाउं ने ये मोदी की गारंटी वाली गाड़ी आने वाली थी तो दो-दो दिन तक गाउं में सभाई का बड़ा अभियान तलाया क्यों कि भई ये तो गारंटी वाली मोदी की गाड़ी आ रही है ये जो उत्साह ये जो कमीट्मेंट है ये बहुत बड़ी प्रेडा है और मैंने देखा गाजे, बाजे बजाने वाले, वेश मुझा नई पहनने वाले ये भी जैसे घर में दिवाली है गाउं में इसी रुपे लोग काम कर रहे हैं आज जो कोई भी विक्सित भारत संकर्पी आतरा को देख रहा है वो कह रहा है कि आब भारत रुकने वाला नहीं है अब भारत चल पड़ा है अब लक्ष को पार करके ही आगे बढ़ने वाला है भारत न अब रुकने वाला है और नहीं भारत कभी ठकने वाला है अब तो भीक्सित भारत बनाना 140 करोड देख स्वासियों ने ठान लिया है और जब देख स्वासियों ने संकर्प कर लिया है तो फिर ये देश विक्षित होके रहने ही वाला है